तो चलिए नेक्स्ट में बुलाने जा रहा हूं Vaani Kapoor को। एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए वानी के लिए, जोरदार ताली होनी चाहिए Vaani Kapoor के लिए, जोरदार तालियां होनी चाहिए वानी के लिए। कम ऑन गाइस, तालियां रुकनी नहीं चाहिए। गिव अ बिग हैंड, जोरदार तालियां। सो एक बार जोरदार तालियां Vaani Kapoor के लिए। Yes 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 yes. तो चलिए, जितने लोग यहां मौजूद हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस मेरे पास आए हैं। और करण माइक्रोफोन दीजिए प्लीज। करण, जो क्वेश्चंस आए मेरे पास, ओहो माइक है, रेडी है। करण, ये शमशेरा अपने आप में एक यूनिक नाम है, तो इसका बीच पॉइंट आपके जहन में कब आया, दिमाग में कब आया कि यार इस पर एक फिल्म बनानी चाहिए और ये शमशेरा बिल्कुल परफेक्ट रहेगी?
Uh, तो uh, इसकी इंसेप्शन हुई थी जब मैं आदित्य चोपड़ा से पहली बार मिला था।
जी।
एंड उन्होंने एक कोर आइडिया दिया था, शेयर किया था मेरे साथ, एंड उसको लेके मैंने और मेरी वाइफ एकता मल्होत्रा ने uh, एक पूरा स्क्रीन प्ले और स्क्रिप्ट तैयार की।
हाँ जी,
एंड uh, फिल्म का टाइटल जो है एकता ने सजेस्ट किया था और वहीं से आया। And that was the inception of Shamshera.
क्या बात है। Vaani Kapoor के लिए एक बार जोरदार ताली होनी चाहिए। कम ऑन गाइस। वानी, आपने जितने भी कैरेक्टर किए हैं बड़े ही यूनिक रहे हैं, बड़े ही अलग रहे हैं, तो इस ये फिल्म करने का रीजन क्या था? कहानी में क्या ऐसी बात लगी कि यार ये फिल्म तो करनी ही है, चाहे कुछ भी हो जाए?
I think sir ये पहला ऐसा प्रोजेक्ट है जिसका अ, जो सिनेमैटिक एक्सपीरियंस है बहुत ही लार्जर देन लाइफ है। मैं मैं कभी ऐसी फिल्म का हिस्सा नहीं बनी पहले। एंड सबसे बड़ा reason was Karan Malhotra. I am a huge fan of his previous films. I love Agneepath.
या
So for me, it was just a blessing in disguise. I get to work with Ranbir Kapoor, who's uh, Sanjay Dutt sir, who, you know, everyone's work, who have, who I've been so inspired by and I truly admire. So I think it was a win-win situation for me.
तो चलिए जी, 22 जुलाई को देखिएगा आप शमशेरा। लेकिन अब मैं जिसको बुलाने जा रहा हूं, भाई करण के साथ पहले भी काम कर चुके हैं और इस फिल्म में भी विलेन के रूप में आ रहे हैं। एक बार जोरदार तालियां Sanjay Dutt, संजू बाबा के लिए जोरदार तालियां।
ओहो!
कम ऑन संजय सर के लिए जोरदार तालियां।
संजय सर! ओहो!
क्या बात है, दो बिग हैंड, जोरदार तालियां। बाबा इतना एक्साइटमेंट है, सब लोग शमशेरा का जब से टीजर देखा है सिर्फ एक ही बात जहन में है, ये शुद्धि क्या करने वाला है, क्या होने वाला है। क्योंकि करण के साथ आप पहले भी काम कर चुके हैं अग्निपथ में, उसमें विलन अलग किरदार था, लेकिन इस बार बहुत ही स्वीट, बहुत ही प्यारा <laughs> रणवीर है। तो क्या है इस विलन में खास बात जो देखने को मिलेगा इस तमाम लोगों को?
अभी एक चीज़ मैं कहना चाहता हूँ कि करण अजीब विलन्स क्रिएट करता है और मुझे उसे क्या शौक है मुझ में कि कमाल के विलन देता रहता है।
ओके। <laughs>
शुद्ध सिंह जी एक बहुत क्लेवर, कनाइविंग और डेंजरस आदमी है। मैं सिर्फ यही कहना चाहता हूँ, बाकी आप देखिए, आप इंजॉय कीजिए शुद्ध सिंह जी को और शमशेरा को and the beautiful Vaani and of course Karan, इसको धूल मिट्टी बहुत पसंद है।
क्या बात है। एंड अब बारी आ गई है आप सभी के बीच में जिसका इंतजार है। ये अपने आप में यूनिक कैरेक्टर, बहुत ही अलग अभी ट्रेलर देखने जा रहे हैं कुछ समय के बाद। तो आपका चहेता, हम सभी का चहेता, एक बार जोरदार तालियां होनी चाहिए शमशेरा के Ranbir Kapoor. जोरदार तालियां, कमान शमशेरा, क्या बात है।
Shamshera!
ओहो रणबीर, कुछ समय के पहले मैं पूछ रहा था कि हमारा, हमारा जो हीरो है इतना क्यूट है, इतना प्यारा है, इतना मासूम है शमशेरा। पिछली बार तो इन्होंने बहुत धो धो के मारा है हीरो को, इस बार संजू बाबा के साथ में आप इनका किरदार भी कर चुके हैं, बहुत यूनिक बात है। तो शमशेरा आपके हिसाब से पूरी फिल्म जब आपने की, क्या महसूस किया, कौन है शमशेरा?
सबसे पहले good morning to all of you, thank you for being here. Uh, मेरा बहुत, uh, बुरा दिन चल रहा है अभी तक। सुबह सुबह एक्चुअली मैं टाइम का बहुत पक्का हूँ, तो मेरे ड्राइवर ने मुझे इन्फिनिटी मॉल पहले लेकर गया, uh, जहाँ बेसमेंट पे हम ढूंढ रहे थे कोई था नहीं, इसलिए मैं थोड़ा लेट हो गया। फिर जब इन्फिनिटी मॉल से बाहर आए तो किसी ने मेरी गाड़ी भी ठोक दी, ग्लास टूट गया। तो करण बोल रहा है कि एक अच्छी बात है, good luck
Good luck, good luck, good luck,
शुभ है, शुभ है,
है, तो
good luck.
बहुत शुभ है।
I hope ये, ये ठीक ठाक जाए। But, uh, uh, to answer your question, sir, uh, you know, this man standing next to me has, has been my first idol, my first hero. I had a poster of him in my cupboard.
क्या बात है।
Then I got to know him. You know, he's been a family friend. Then he's, then I got to act as him. I got to portray his life, and finally I got to fight with him, you know, for him to be my nemesis. The journey has just been unbelievable because he treats me like a son, he treats me like a friend, he treats me like a, like a brother. You know, he calls me, he shouts at me if I'm not doing anything good, if I'm doing bad films. I remember जब मैं बर्फी और रॉकस्टार कर रहा था, I used to work out in his gym. So every day he used to come down and says, यार तू तो दो साल से मेरे जिम में आ रहा है, तेरी बॉडी कहाँ है?
<laughs>
Then, uh, he used to keep saying कि तू अब बर्फी कर रहा है, what is your next film? Peda, Laddu, तू क्या क्या फिल्में करेगा? So he used to keep instilling me that, you know, you should do, you know, more larger than life films, and you should do films which entertain a larger audience.
ji
And I really hope that Shamshera is a positive st-, uh, step towards that. And I really hope that everybody out here likes the trailer.
क्या बात है। तो प्लीज अपना स्थान ग्रहण कीजिए, क्योंकि अब ट्रेलर की बारी आ गई है। टीजर आप लोगों ने देखा है, और ये ट्रेलर अपने आप में बड़ा यूनिक होने वाला। मैं हमेशा लोगों से ये बोलता हूँ कि ट्रेलर एक ऐसा है तो जो एक आपको एक माहौल और एक मौका दे देता है कि भाई ये फिल्म कैसे होने वाली है, इस फिल्म में क्या होने वाला है। और प्लीज़ आप लोग इस ट्रेलर को अच्छे से देखिएगा। और मैं आपसे इससे बहुत सारी चीज़ें पूछने वाला हूँ कि इस ट्रेलर में क्या नजर आया। ऐसे टीजर में तो लगभग लगभग समझ में आ ही गया है। क्या है करण के लिए प्लीज आइए, आप सभी लोग आइए। करण, मैं बोलना चाहूंगा कि ये बहुत ही अलग दुनिया है भाई, ये अलग दुनिया है, एक नया इतिहास रचने जा रहे हैं आप लोग शमशेरा के जरिए। और मैं हमेशा कहता हूं कि जब मैंने टीजर देखा था, मैंने अपने रेडियो में भी बात की थी फीवर एफएम में, कि ये अलग दुनिया है। आपको क्या लग रहा है क्या होने वाला है इस रि-, पूरे इतिहास में, फिल्म दुनिया में, क्योंकि ये अलग ही आपने बनाया है। क्या, क्या, क्या मैसेज देना चाहेंगे?
Uh, मैं सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि, uh, uh, मेरा ये मानना है कि शमशेरा जैसी पिक्चर जो है ये हमारे सिनेमा का फ्यूचर है। Uh, जो जितने थिएटर गोइंग ऑडियंसेस हैं, जो सिनेमा में आते हैं, पॉपकॉर्न खरीदते हैं, समोसा खरीदते हैं, बैठते हैं और अपनी लाइफ को फुल वैक्यूम करके यहाँ पे एक और लाइफ जीते हैं, ये फिल्म वो सब सेलिब्रेट करती है। Uh, and I really hope that you'll have liked the trailer, and I hope you'll enjoy the film as much when you'll see it. But I do believe that this should be the future of our cinema.
क्या बात है, इंडियन सिनेमा का फ्यूचर है शमशेरा, करण का कहना है। इसे कैरेक्टर्स बहुत ही यूनिक हैं, बड़ी कमाल के हैं, मतलब चाहे संजय जी को देख लीजिए, वानी को देख लीजिए, क्या बोलना चाहेंगे इनके कैरेक्टर्स के बारे में अगर एक एक लाइन में आप डिस्क्राइब करना चाहें?
तो, uh, सबसे पहले तो मैं कहूँगा, uh, संजय सर के कैरेक्टर के बारे में, जिसका नाम है शुद्ध सिंह। Uh, ये, uh, ऐसा कैरेक्टर है फिल्म में, uh, जो एक सिंपल विलन नहीं है, he is a very complicated character. लेकिन आप इसको देखेंगे तो आपको इससे डर भी लगेगा, इस पर नाराज़गी भी होगी, इस पर हंसी भी आएगी। तो he is going to be one of those villains which will almost make you feel almost all emotions that you want to feel in an Indian film.
Ji,
That is how unique Shuddh Singh's character is in this film. He is outstandingly, fantastically evil, and he celebrates it. That is what it is.
क्या बात है, क्या बात है वानी,
And as far as Vaani is concerned, uh, uh, when we were writing the script, uh, the term the seductress temptress always came into our mind. And, uh, Vaani को मैं, uh, उसकी फैल-, पहली फिल्म में भी मैंने बहुत पसंद किया था ना। I really wanted to work with her, and I was fortunate that, uh, mic बंद हो गया. And <laughs> thank you. I was fortunate that, uh, she became a part of Shamshera. She is, uh, not only, uh, the most sought after dancer in the film, in the northern s-, part of India, but she also eventually becomes the biggest strength for, uh, Ranbir's character as you see the film and as it progresses and becomes his backbone.
क्या बात है। रणबीर, शमशेरा लास्ट सीन मैंने देखा, उसमें दो दो नजर आ रहे हैं आप, तो आप ही रिवील कर दीजिए क्या है वो।
सर एक्चुअली इसमें uh, मैं फादर और सन का किरदार निभा रहा हूँ।
क्या बात है, एक बार जोरदार ताली चाहिए।
जब
I think पहली बार, पहली बार आप रोल प्ले कर रहे हैं, ये हमारे लिए बहुत ही आश्चर्य की बात है।
जी।
तो कैसे रहा, कैसे मैनेज किया और क्या था?
वेल, एक्चुअली मुझे याद है जब मैंने स्क्रिप्ट सुनी थी करण से फर्स्ट टाइम पे ही, I don't think करण और आदि सर के माइंड में था कि एक ही एक्टर दोनों uh, दोनों पार्ट्स प्ले करेगा, because they were not convinced कि an actor like me can play you know the father's role as well as the son's role. तो हमने बहुत सारे लुक टेस्ट किए, हमने ऑडिशंस किए। I think Karan and me and Aadi sir had to be convinced ourselves कि हाँ ये हो सकता है। बट स्क्रिप्ट सुनने में ही इतनी लालच आई थी एज एन एक्टर, क्योंकि वो इतना ही कमाल का कैरेक्टर था। You know, बल्ली का कैरेक्टर तो है, वो मेन हीरो है फिल्म का, वो जो फादर का कैरेक्टर था वो मुझे बहुत ही कमाल लगा। And I was really crossing my fingers that Karan allowed me to play this character.
क्या बात है, जोरदार ताली बजिए रणबीर के लिए। मजा आएगा। बाप बेटे की भूमिका हमारे हिंदुस्तान में बहुत ही कमाल के फिल्में बनी हैं, आइकॉनिक फिल्में बनी हैं जिसमें कैरेक्टर्स किए हैं। तो चलिए जितने हमारे मीडिया के भाई लोग हैं, चलिए आइए, प्रेस जितने भी मौजूद हैं, अगर आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहें, प्रश्न पूछना चाहें तो जी, क्या शुभ नाम है आपका?
या करण सर,
एक एक है नाम प्लीज बोलिए।
Amit from Dainik Bhaskar newspaper है।
ji,
Uh, सबसे पहले सबको ढेर सारी मुबारकबाद। बिल्कुल एक स्पेक्टिकल फिल्म नज़र आ रही है ये। मैड मैक्स का जवाब मुझे लग रहा है इसमें।
वाह क्या बात,
uh, पहला सवाल तो ये कि करण सर ने क्या कुछ किस चक्की का आटा खाया है, इस शेप में आए हैं वो?
आप मेरे वेट लॉस की बात कर रहे हैं?
जी हाँ।
जी, तो मैं बताता हूँ, अ, मैंने चक्की का आटा नहीं खाया। अ, ढाई साल पहले, अ, we were blessed with a beautiful, uh, baby girl.
Wow.
अ, तो, अ, मुझे हमेशा लगता था कि जब जैसे ही हमें पता चलेगा कि हम प्रेग्नेंट हो गए हैं तो मुझे नौ महीने मिलेंगे पतले होने के लिए, लेकिन बच्ची आ गई, नौ महीने हो गए, मेरा वज़न बढ़ता चला गया। लेकिन जैसे ही वो मेरी ज़िंदगी में आई, अ, मुझे रियलाइज़ हुआ कि आप रातों को नहीं सो सकते, आप दिन में नहीं सो सकते, आप इस ब्यूटीफुल हार्ट जो आपका होता है ना, इस किसी ने आपके दिल पे हाथ और पैर लगा के छोड़ दिया दुनिया में, उसको लेके आप पूरी रात घूम सकते हैं। और वो करते करते मेरा वेट कम हुआ है। तो, अ, खाना ज़्यादा नहीं कम हुआ और वर्कआउट ज़्यादा हो गया।
मतलब और बिटिया के पीछे दौड़ते दौड़ते ज़्यादा वजन कम हो गया है ना।
बिल्कुल।
तो चलिए जी, फिल्म, हाँ फिल्म स्पेसिफिक यार, हाँ फिल्म, फिल्म सिर्फ फिल्म यार, निकलना है, भागना है भाई।
और ये वाली कहानी जैसे बस एक दो सवाल और। जी हाँ, फिल्म पे आ रहा हूँ। जी हाँ, जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल, तो मैं पूछ तो लूँ। सो, सो ये किताब, मतलब इसकी कहानी किताब से आई थी, कोई मतलब बुक की अडेप्टेशन है? एंड जो मतलब पेयरिंग है रणबीर और मतलब वानी की, आपने तो मतलब ऋतिक और कटरीना को भी मतलब किया है, प्रियंका और कटरीना चिकनी चमेली।
कटरीना नहीं, प्रियंका।
ओके, एनीवे, सो ये पेयरिंग कैसे कैसे वो आई एंड ये अडेप्टेशन है या फिर क्या है, किसी किताब पे?
अ, नहीं, अ, Shamshera is an original screenplay.
As I said, uh, it came from a thought that was given to me by Aditya Chopra, and we elaborated on it, turned into a storyline and a screenplay. तो शमशेरा का ओरिजिन वहाँ से हुआ है। It's an original screenplay. And जहाँ तक रणबीर और वानी की पेयरिंग का सवाल है, uh, Ranbir was always the first choice for Shamshera because I think he brings in the freshness that uh, this genre of cinema requires today. क्योंकि हमने रणबीर को पहले ऐसा कभी देखा नहीं है। तो I think that itself is a big USP of the film. And uh, Vaani for me, uh, in a classic Hindi cinema scenario, is the perfect heroine that uh, I feel uh, we can offer for the film. क्योंकि right from her first film and now I feel she is brilliant, she's elegant, she holds her own, and she gives you the big cinema, classic Hindi picture heroine experience.
Ji, next question. हाँ, अरे ऐसे पूछ लें। हाँ बोलना। वो ऐसी कौन सी चीज़ है जिसके लिए आप डकैत बनना चाहते हैं या बन सकते हैं?
डकैत मतलब, अ, चोरी करता हूँ, लूटना, लूटता हूँ।
नहीं, लूटना, लूटना, हाँ
अ,
लूट सकते हैं आप।
मैं सोच के बताता हूँ, अभी कुछ है ही नहीं।
ओए होए, हमारा दिल तो लूट लिया।
वो सब, वो सब छोड़ दिया मैंने अभी। <laughs>
<laughs> भाई, भाई ह्यूमन हिस्ट्री के इतिहास में पहली बार इतना ज्यादा परिवर्तन आ गया जीवन में। वाह, जोरदार ताली होनी चाहिए रणबीर के लिए और इनके पार्टनर को बधाई देनी चाहिए, इतना जल्दी चेंजेस कैसे आ जाएगा। <laughs> बधाई। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन। हाँ जी please.
Uh, hi, hi Ranbir, here. Uh, towards your right. Here, here. Niche.
I know that's Nayan's voice,
Niche.
हाँ, नयन की आवाज है।
but I don't know where he is.
हाँ बोलना,
Idhar, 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 idhar.
अच्छा इधर है।
Hi.
बोल बोल।
Uh, so when you were making, when people, um, got to know that a movie like Shamshera was being made, um, there were a lot of apprehensions. But when we saw the teaser, I think it is one of the best films, uh, to be made and matlab, one of the biggest films. इस साल जो भी आपके trailers आए हैं, it is like for me, as it, I'll talk about me personally, I feel this is gonna be your year. And both the films have had a lot of, um, questions and apprehensions. Today, when the teasers and the trailers are out and people are loving it, do you sense a sense of validation?
Well, it's not validation because, uh, eventually we work really hard on a film. We spend a lot of years. In this film, we spent 2-3 years on, on Brahmastra, so many years went. Uh, eventually, even like, you know, when Sanju, the, the movie Sanju was being made, uh, there were a lot of apprehensions that how will I play this character, you know, how will I pull it off? But it's really not about me, you know, it's a collective of so many people coming together, you know, and making a movie is, is not easy, you know. Otherwise, if everyone had a formula, then everyone would have been Mukesh Ambani, but, you know, nobody is. Uh, so it is a challenge, and the, it is a big risk that you have to take, and especially when you do such big budget, uh, high-octane action entertainers like Shamshera. But there is no fun without risk, right? So I hope that the audience likes it. I hope that the audience gets entertained, and that is the only endeavor, is that the audience should like such films.
या next question.
Hi, I'm here.
Ji
Here.
Hi.
नाम बताइए।
Welcome back, Ranbir. Four years, we've been missing you. And now that you're here, I have two questions. First is, what exactly is the feeling, you know, as an actor? One, uh, we are out of pandemic. You know, the films are rece- being received very well. You have such a big film ahead of you. And as, uh, you know, the director put, put it, this is first time you're going to be seen like this. So on both the things.
It's great to be out of the pandemic, uh, but I don't know if we are really out of the pandemic yet or not. Uh, but it's, uh, you know, I'm, I'm, I'm happy that all you guys are safe and continue being safe. Uh, where movies are concerned, uh, you know, it's a, it's an art that a lot of people debated, that is the cinema going experience over? You know, are people still go, gonna go to the movies? Uh, but and I've always maintained that you have to offer the audience, you have to offer the public something that will pull them into the into the hall. You know, you have to give them a larger than life experience, something which they don't, which will, that experience they will not get sitting at home watching television. Uh, that's the answer to your first question. And your second question is? Yes. Yes, I think I myself got bored with, uh, you know, my comfort zone and, and the things that I was doing. I think after 15 years in the industry and, and as an actor, you have to keep challenging yourself, pushing the boundaries. And to be honest, no director really saw me in films like this. You know, I'm really grateful that Karan Malhotra offered me a role like Shamshera, because I was not getting offered films like this. They usually see me as a coming of age or a romantic cad or, you know, something of, of that kind. Uh, so I jumped onto this offer because I knew that, you know, this film has the potential to, to speak to a larger audience, to speak to, uh, an audience who loves going to the cinemas and loves that movie, uh, experience. So, yeah.
या नेक्स्ट।
Uh, hi, sir. Uh, towards your right, over here.
खड़े हो जाओ ना यार, खड़े हो जाओ।
यहाँ पे, right. Hi.
हाँ, ओके यार।
Firstly, congratulations to the entire team, Himesh this side. Uh, I have a question for Sanju sir and, uh, Ranbir. Uh, Sanju sir, you know, if we look at last 10 years, the most scariest negative roles have been played by you, be it Agnipath or KGF or now Shamshera. How, how do you manage to crack this space as an actor time and again?
I don't crack it, the director does, you know.
He's been too modest. You put him as a hero, as a villain, as a chacha, as a taya, as a son. He will crack any character because of his aura, his personality is so amazing that he'll make anything seem am- amazing.
But it's, it's fun to play these characters, and, um, I'm so happy that, uh, you know, I mean, I work with Karan, and he's got his things fixed in his mind, and, uh, he's, I can't say a taskmaster, but he loves making these kind of, uh, high-octane films. And, uh, I'm the happiest that Ranbir is doing Shamshera, you know, and this is what I was dreaming about, is to see him in a film like this, and, uh, you know, I hope he keeps doing it.
And, uh, Ranbir, uh, one question for you. Firstly, welcome. It's so good to see you after 4 years on the screen. I, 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 I was watching one of your interviews where you said even if you play a superhero, you will be an underdog. Over here also, you start as an underdog and then go into the larger-than-life space. Could you tell us about that transformation to get into this space by starting as an underdog?
Well, it, it was very hard for me. You know, Karan is someone who really held my hand through it. I think one thing which I really lack as an actor is angst. I'm not an angry person. You know, I'm, I'm a very fun-loving, happy, detached guy. So I think Karan really struggled with angst. We sat a lot together. You know, he's saying, मैं तेरे लिए, तेरे अंदर से गुस्सा कैसे निकालूं? You know, he started like roughing me up. He started like talk, going deeper into my personal life, about my past, 'cause he really wanted to really, you know, s-, tap into that side of me. Uh, but like I said, you know, it's all in the paper. It's all where, where you know, when you start interacting with the director, you guys created, excuse me, excuse me, excuse me, you guys created together. Uh, no, it was a cough. <laughs> But thank you, I'll take the blessings. Excuse me. Uh, so yeah, so it, it, it you know, it's, it's partnership. You know, I've always, um, partnered with the director, and I got a great partner, great creative partner in Karan. It was a very hard role. Trust me, there were many days on set when I used to sit and I was like, I can't do this. You know, apart from the physical stress, even the mental stress of, of playing this part about, you know, this high octane, uh, you know, the emotions were up there, you know, it's nothing which is real. It's really out there, you know, expressing yourself. And there were many days, and I'm, I'm like talking to God, I was like, you know, please look at me, I'm working very hard, and somewhere in life, please, <laughs> you know, give it back, give something back. You know, if I, I, I went through those days, uh, but I'm glad I did, you know, because I don't think without a director like Karan Malhotra, I would have been able to do a film like this.
क्या बात है।
So I wouldn't fit in those parts, you know, I was one of those younger actors. Uh, so because of that, but you know, when you have the opportunity, and that it's also tricky, let me tell you, being a part of a, of a good, well-made film is way easier than being part of a good commercial masala entertainer, you know, because it has everything. It's a multi-genre film. You know, it has action, comedy, romance, violence, uh, family emotion. It's got everything. And to make that, uh, amalgamation of, um, emotions work is very hard.
या एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, हाँ Sorry
Paji, ek second, she's asking a question.
एक मिनट
जी।
100% मुझे लगता है कि हीरोइज्म वापस आ गया है। वो कभी गया ही नहीं था, लेकिन I think industry भूल चुकी थी। एंड, uh, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि करण, uh, you know, ऐसे सोच में हमेशा रहता है। Where he makes larger than life movies, larger than life hero, the heroine, the villain. You know, he makes a, a full entertainer. And, uh, ये हीरोइज्म कभी जाएगा नहीं। एंड, uh, मुझे खुशी हुई है कि he's done it, you know, and अभी ये मैं इसके पीछे पड़ जाऊंगा अभी ये।
<laughs> दारा जी, हाँ जी, हाँ
करण, आ, क-,
बैकग्राउंड म्यूजिक बहुत अच्छा लगा।
Thank you, thank you sir. Uh, sir, uh, film में छः गाने हैं। Uh, आजकल नॉर्मली होते नहीं, लेकिन <laughs> हमारी फिल्म में छः गाने हैं। Uh, वो आप, uh, गानों की डिटेल तब जानेंगे जब आप सुनेंगे, जब म्यूजिक रिलीज होगा। लेकिन as far as the background is concerned, uh, मैं ये कहना चाहूँगा कि इसका बहुत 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 बड़ा क्रेडिट जाता है मिथुन को, uh, जिसने इस फिल्म के गाने भी किए हैं और बैकग्राउंड स्कोर भी किया है। हमने कुछ सात से साढ़े सात महीने लिए थे, uh, इसका बैकग्राउंड करने। नॉर्मली एक एवरेज फिल्म को दो ढाई महीने लगते हैं। And, uh, it was a very intense process. It was a fantastic process because, uh, we were collaborating on a visual that needed much more than, uh, an ordinary film would need. तो उसके लिए, uh, I think, uh, एक राइट पार्टनर होना बहुत ज़रूरी था, जो मिथुन था। दूसरी बात यह है कि, uh, because film के विजुअल्स लार्जर देन लाइफ हैं, background score larger than life होना बहुत ज़रूरी है ताकि उसको सपोर्ट करे। एंड मेरा ये मानना है कि हम जो पुराने ज़माने में या हम आगे जाके आज हम जब गणपति के विसर्जन पे जाते हैं, जब ढोल सुनते हैं, हम जब लाइव इंस्ट्रूमेंट सुनते हैं, I think वो कहीं ना कहीं मिसिंग हो गया था। And I think Shamshera for me was the right opportunity to bring all of that back and reinvent it for a film that will release in today's times. So that experience was brilliant. Thank you.
Karan, uh, Karan, Karan, मेरा सवाल आपसे है।
okay पराग, हाँ पराग,
कहाँ हैं आप? आप हैं, सॉरी।
अ, जिस तरह से आपका ट्रेलर देखा, आप पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई, बहुत ही कमाल का ट्रेलर है।
हाँ जी, थैंक you, thank you.
और जिस तरह से ये पूरी फिल्म देख रहे हैं और पिछले दिनों हम साउथ की फिल्मों का भरमार देख रहे थे और जो कंटेंट देख रहे थे, क्या बॉलीवुड अब कंटेंट को लेके उस तरह से सोच रहा है? पहला सवाल। दूसरा सवाल मेरा सोना से है कि सोना, क्या आपके हिस्से में कुछ एक्शन वैक्शन आया है जिस तरह से दिख रहा है या?
तो पहला जवाब मैं दे दूं?
जी।
अच्छा, तो सर, अ, मेरा, मेरा बहुत स्ट्रांगली ये मानना है कि इट्स नॉट अबाउट साउथ या हिंदी सिनेमा या बॉलीवुड और एनीथिंग। अ, मुझे लगता है कि अक्रॉस, अ, द कंट्री जितनी फिल्में रिसेंटली चली हैं, अ, वो सिर्फ एक रीज़न की वजह से चली हैं, वो है फिल्म मेकर का कन्विक्शन। अ, वो चाहे किसी भी लैंग्वेज में हो, किसी भी रीजन में हो, किसी भी स्टेट में हो, अ, the conviction of the film maker has met with humongous success. And मुझे लगता है कि as a country we should only be celebrating that, nothing else. And I hope कि हम सब मिलके वो कन्विक्शन अपनी कहानियों में क्रिएट कर पाएँ। जब हम सोच रहे हो किसी कहानी के इंसेप्शन के लिए, उसी कन्विक्शन से सोच पाएँ, आ, जिस कन्विक्शन से इन सक्सेसफुल फिल्म मेकर्स के फिल्म मेकर्स सोच पाएँ। वो बहुत ज़रूरी है, because I think, I think it's the success of the conviction. It's not about anything else. It's not about whether a South Indian film worked और an Hindi film worked. It's got nothing to do with that.
क्या बात, Vaani,
जी, तो, uh, टूम रेडर जितना एक्शन नहीं किया मैंने, पर <laughs> होपफुली नेक्स्ट अगली फिल्म में, uh, बट थोड़ा बहुत मौका मिला है and I have really enjoyed it. I, Sanjay sir थे and R K was also there in that action, uh, stunt that I did. And,
I remember एक, एक सीन था where Sanju sir had to slap Vaani and Vaani was telling Sanju sir, आप सच्ची में मारो, और संजू सर बोल रहे मैं सच्ची में मारूं।
I am like लगा दो एक जोर की लगाओ थप्पड़।
No, but Sanju sir was like, नहीं मैं नहीं मार सकती हूँ, so little, like I can't, I can't hit you.
याद है आपको?
So I think he was just being protective and very, very.
She wanted a real reaction.
So I think I'm a method actor that way.
क्या बात है। एक लास्ट, लास्ट क्वेश्चन लेंगे? अच्छा सेकंड लास्ट, हाँ हाँ बोलिए।
Thank you.
दोनों मान लीजिए। अ, ये एक्चुअली मेरे हाथ में था नहीं। अ, ये फिल्में जैसे आप देख रहे हैं, you know big budget V F X heavy फिल्में हैं, so they have taken its time. Covid भी आ गया था, uh, तो I don't know if it's an unfortunate thing और अ फॉर्चुनेट थिंग कि मेरी दोनों फिल्म आई थिंक 45 डे के स्पैन में आ रही है। बट I think, uh, फिल्में को लेके अलग, uh, मेरे लिए बहुत बड़ा साल रहा है। मेरी शादी हुई है इस साल, uh, वो बहुत ही एक खूबसूरत, uh, uh, चीज़ रही है मेरे लाइफ में। uh, मैं ही कहता था कि फिल्मों में कि, uh, शादी इज़ दाल चावल फॉर 50 साल टिल you die. Life में थोड़ा बहुत टंगड़ी कबाब, कीमा पाव, uh, हाका नूडल होना चाहिए। बट बॉस, ज़िंदगी के तजुर्बे के बाद दाल चावल ही बेस्ट है और कुछ नहीं है। एंड, uh, एंड मैंने लाइफ में जो आलिया है मेरे लाइफ में, वो दाल चावल में तड़का है, अचार है, कांदा है, प्याज है, सब कुछ है। So I couldn't have asked for a better partner in my life.
एक लास्ट क्वेश्चन दोस्त, एक्चुअली इनको जाना है वडोदरा, इंदौर भी जाना है आज ही। हाँ जी जी जी।
पूछने दो, पूछने दो,
केजीएफ टू और शमशेरा में क्या डिफरेंस देखते हैं आप? सिमिलरिटीज देखते
सिमिलैरिटी तो कुछ नहीं है, इट्स, uh, दो डिफरेंट कैरेक्टर्स हैं। केजीएफ ज़्यादा इंटेंस, ज़्यादा कम बोलने वाला आदमी है। Shuddh Singh is more fun, he is, uh, he is amazing. All I can say is कि he is just fun, he is dangerous, he is conniving. लेकिन, uh, सेट प्रॉब्लम पे हुआ था, प्रॉब्लम सेट पे हुआ था जब रणबीर को मुझे चाबुक मारना पड़ा, वो अच्छा नहीं लगा। फिर क्लाइमैक्स में मैंने इसको मारा, वो भी अच्छा नहीं लगा। और वानी को थप्पड़ अगर मार देता तो शायद यहाँ बैठी ही नहीं होती।
उससे अच्छा नहीं लगता।
<laughs> But, uh, I can't compare both the films. I mean, it's totally different.
हैं। क्या बात है।
Ranbir,
Uh, Alia has seen the teaser. She is in London right now, so she's sleeping. So I guess once she wakes up, she'll see the trailer. And, uh, I already answered the question, uh, you know, about Sanju sir, is that my journey from idolizing him to playing him to actually for us being nemesis has really been amazing.
एक last question.
Ranbir, Ranbir, yeah.
Ji, एक लास्ट क्वेश्चन कोई भी ले लो यार।
Ranbir, towards your right. Yeah, yeah, yeah.
हाँ हाँ, पूछिए पूछिए सर, पूछिए।
Uh, Ranbir, this is kind of a different character you have played currently after a very long, and was some kind of exercise or some kind of a role play you require to go to this character, to fit in this character? Right.
Hanji, of course, you know, every character comes with its own, uh, challenges, its own homework. Uh, you know, you have to research it, you have to interact with the director, you have to work with him. तो, uh, प-, बहुत एक्चुअली बहुत हमने प्रेप किया इस फिल्म को लेकर, बहुत एक्शन प्रेप था। You know, we got fantastic crew from all over the world. You know, uh, even, uh, our, our local crews. Uh, we put in like thirty, thirty days of rehearsal work before each sequence. जैसे आपने एक झलक देखी है, एक ट्रेन का सीक्वेंस है, वो एक्चुअली Karan Malhotra ने एक वन शॉट जैसा डिज़ाइन किया था, तो वो बहुत मज़ेदार था, even to like rehearse it and perform it, and I am really looking forward to your reaction to that.
चलिए आइए, फोटो लेंगे, photo.
Okay, Karan, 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 how many days it took to
अच्छा एक last, okay photo. हाँ
कहाँ हैं आप?
show this visual spectacle?
So, uh, we shot Shamshera for over 140 days, and, uh, I think it deserved every bit and every hour and every second of it. Uh, but I have to say one thing कि हमारा जो क्रू था, जो हमारे एच ओ डीज़ थे, जो एच ओ डीज़ के असिस्टेंट्स थे, उनके बिना इसका एक पीस नहीं हो सकता था, बिलीव मी, क्योंकि उसको सोचना और, uh, उसको एग्जीक्यूट करके पर्दे पे लाना, दोनों में एक इतनी बड़ी और इतनी, uh, हेक्टिक और हार्ड जर्नी होती है, uh, जिसको कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता। Uh, तो it was a 140 days of fun, madness, screaming, yelling, breakdowns, all of it together, which has culminated into this 3-minute trailer right now.
क्या बात है, आइनॉक्स की गोल्डन टिकट है यहाँ पर। मैं चाहूँगा प्लीज़ आप लोग ऑटोग्राफ दें इसमें। जी जी हाँ, क्वेश्चन क्या था? हाँ
नहीं नहीं, अभी मेरे को बहुत काम करना है सर, अभी मुझे फैमिली बनानी है, उनके लिए काम करना है, पहले मैं खुद के लिए काम कर रहा था। नहीं नहीं, अभी मैं बहुत काम करूँगा।
हाँ, साइन कीजिए, साइन कीजिए, और सामने फोटो के लिए दिखाना है सर। सर आप, हाँ सब लोग कोने जाइए, साइन करके सामने दिखाइए सर, सामने दिखाइए, फोटो के लिए सामने दिखाइए, वानी सामने दिखाइए।
Thank you, thank you sir, thank you, thank you, thank you, thank you guys, बहुत बहुत शुक्रिया। और ट्रेलर आ चुका है यूट्यूब में, आप जाइए देखिए। थैंक यू गाइस, बहुत बहुत शुक्रिया। फीवर एफएम जितने भी फैन क्लब्स यहाँ मौजूद हैं, थैंक यू गाइस, बहुत बहुत धन्यवाद। मीडिया वाले जितने भी फोटोग्राफर हैं, मीडिया वाले क्वेश्चन आंसर के लिए थैंक यू अनुराग पांडे की ओर से।